दिल्ली की मुख्यमंत्री शीला दिक्षित ने लक्षमी नगर के ललीता पार्क में हुए हादसे का दौरा किया ललीता पार्क में पांच मंजिला इमारत के गिर जाने से करीब 65 लोगों की मौत हो गई है इस हादसे में अब तक 130 से भी ज्यादा लोग घायल है शीला दिक्षित ने हादसे की जगा पर पहुँच कर पीडितों से मुलाकात की हाला कि इस मामले में मुख्यमंत्री साहिबा ने पूरा दोश MCD और बिल्डर के सिर पर मड़ दिया है दूसरी और MCD ने इस हादसे के बाद एक टास्क फोर्स का गठन किया है जो इमारतों से भरे पानी की जांच करेगी इसके अलावा MCD इमारत के गिर जाने के बाद जांच रिपोर्ट आने के इंदिजार में है उधर दिल्ली के उपरा जिपाल तेजिंद्र खन्ना ने इस हादसे के बाद राजधानी के सब ही अवैद इमारतों के जांच के अदेश दिये है इस हादसे के बाद सानसद महाबल मिश्रा ने भी पुलिस पार आउट लगाया है कि बिल्डर माफिया के साथ पुलिस की साथगाट की वज़े से ही राजधानी में अवैद इमारतों का निर्माण हो रहा है महाबल ने इस घटना की सी बियाई जांच की मांग भी की है बहराल इस घटना के बाद राजधानी में आरोपों की राजनीती तेज हो गई है फिलहाल इस घटना के बाद इमारत के मालिक अमरित सिंग के खिलाफ गैर इरादतन हत्या का मामला भी दर्च कर लिया गया है अंदाज से और जो लॉजिक कहती है वो से कह रही हूं जाच करेंगे और जाथी जिसनी और भी हाँ पर बिल्डिंग्स है उनको भी देशाएं अधरी सवाल की एक्जेम्प्लिरी पनिस्मेंट के जो मिटिंग कर रही है किन लोगों को उसके डारी मिलाए जागा किन लोगों क सबके सारे दिली वासियों के लिए बहुत दुख़ाई ये एक काम हुआ है लेकिन इसके बारे में मैं यही कहूंगा कि इस सारे इलाके में बहुत सारी जो अनुट्राइस कंस्रक्शन होती रही है उसमें बिल्डिंग की सेफटी के ऊपर कोई भी ध्यान नहीं दिया गया बिल्डरों की ओर से और हमने पीछे भी जब एक दो इस तरह की डिजास्टर हुए थे तो इस बात पर जोर दिया था कि जितनी इस इस इलाके की बिल्डिंग है क्योंकि जमना बेड है ये शाधरा का एरिया जो है